Hello everyone, welcome to you on my YouTube channel learn with kamini. आज हम करने वाले हैं करेक्ट और incorrect सेंटेंसेस। MCQ पैटर्न जो न्यू है आपको पता है, तो इसमें हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि किस तरह के MCQ आएंगे। बट अगर आप ये जान लें कि incorrect सेंटेंसेस को करेक्ट कैसे करना है, उसमें हमें कौन सी मिस्टेक्स को फाइंड करना है, तो आप इजीली अगर किसी तरह के भी MCQ आएंगे तो आप फाइंड कर सकते हैं। तो मैं सिखाऊंगी आपको यही तरीके कि किस तरह से आप फाइंड करेंगे इनकी मिस्टेक्स, incorrect को कैसे करेंगे आप करेक्ट। तो वीडियो स्टार्ट है करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं। तो जो भी हमारा सेंटेंसेस हैं, ठीक है, उनमें हम दो चीज़ देखते हैं, एक होता है हेल्पिंग वर्ब और दूसरा होता है वर्ब। तो हम पहले बात कर लेते हैं हेल्पिंग वर्ब की। अब सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब कौन-कौन से होते हैं वो देख लेते हैं। तो आप देख रहे होंगे सिंगुलर होते हैं is, am, was, has, had. मैंने इसमें प्रेजेंट के भी लिए हैं, पास्ट के भी लिए हैं और फ्यूचर के भी लिए हैं। इसी तरह अगर हम प्लूरल का देखें तो प्लूरल के लिए यूज़ होता है आर, वर, हैव और हैड। हैड हमारा दोनों में ही सेम आता है, चाहे वो सिंगुलर हो या प्लूरल हो। तो ये तो बात हो गई कि सिंगुलर कौन-कौन से वर्ब होते हैं और प्लूरल कौन-कौन से वर्ब होते हैं। अब मैं आपको एग्जांपल बताती हूँ। जैसे अगर मैंने बोला राम एंड श्याम, तो राम एंड श्याम दोनों प्लूरल हैं, तो उसके साथ मैं लगा सकती हूँ आर, उसके साथ मैं लगा सकती हूँ वर और उसके साथ मैं लगा सकती हूँ हैव। अगर हम बात करें न्यूज़, अब देखिए न्यूज़ सुनने में तो प्लूरल लग रहा है, बट न्यूज़ जो है हमारा वो सिंगुलर के अंडर आता है, तो हम न्यूज़ के साथ इज़ लगाएंगे। अब एक सेंटेंस देख लेते हैं, जैसे these news are good. Correct हमारा, आप पोज करिए और इसको देखिए कि ये incorrect है या करेक्ट है। ऑब्वियसली ये वाला जो हमारा सेंटेंस है वो incorrect है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि जो न्यूज़ है वो हमारा सिंगुलर काउंट होता है। तो यहाँ पे ये करेक्ट सेंटेंस क्या होगा इसका, दिस न्यूज़ इज गुड। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, mathematics are a difficult subject. अब जो मैथमेटिक्स है वो भी सिंगुलर काउंट होता है, तो mathematic is a difficult subject आएगा, ये हमारा सेंटेंस incorrect है। इसी तरह से आपके जो गाइड, आपकी जो बुक हैं, उनमें बहुत सारी चीज़ें मेंशन हैं कि किसको हम सिंगुलर लेते हैं, किसको हम प्लूरल लेते हैं। वो काफ़ी लंबे लिस्ट है तो मैं इस वीडियो में मेंशन नहीं कर सकती, तो एक बार आप गाइड से या जो भी आपके पास बुक्स हैं आप उनमें रीड कर लें कि कौन सी चीज़ सिंगुलर है और कौन सी चीज़ को प्लूरल कहा जाएगा। अब एक और सेंटेंस देखते हैं, this rooms wall are dirty. आप वीडियो को पॉज करें और देखें कि क्या ये incorrect है, और अगर incorrect है तो इसमें क्या गलत है।
आपको पता चल गया होगा। तो चलिए मैं बताती हूँ इसमें जो हमारा सेंटेंस है, this rooms walls are dirty. अब देखिए इसमें आर तो ठीक है क्योंकि कमरे की दीवारें होती हैं, लेकिन यहाँ पे जो रूम्स लिखा है यानी कमरों की दीवारें, और यहाँ पे हमने दिस भी लगाया है, तो दिस का मतलब तो एक हो गया, ठीक है, और रूम्स मतलब बहुत सारे रूम्स की दीवारें आर डर्टी मतलब गंदी हैं। तो ये हमारा incorrect इसलिए है क्योंकि यहाँ पे हमने रूम्स लगाया है। तो इसका सेंटेंस, करेक्ट सेंटेंस क्या बनेगा? The walls, क्योंकि दीवारें तो होती हैं कमरे में, एक दीवार तो नहीं होती। The walls of this room are dirty. Are हमने इसलिए लगाया क्योंकि हम वॉल्स की बात कर रहे हैं, यानी कि प्लूरल की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। She gave a four annas coin to the beggar, मतलब उसने चार सिक्के दिए किसको? बैगर को, यानी भिखारी को। अब इसमें गलत क्या है? अब इसमें ये गलत है कि जो हमारा फोर है वो ऑलरेडी प्लूरल है, तो हमें फोर के साथ जो एनाज लगाया है हमने वो एस नहीं लगाना है, क्योंकि फोर तो हम ऑलरेडी प्लूरल दिखा रहे हैं, तो हम एस क्यों लगाएं प्लूरल दिखाने के लिए? तो इसमें ये गलती है। तो इसका करेक्ट होगा she gave a four anna coin to the beggar. Next example और देखते हैं, राम एंड श्याम, ठीक है, राम एंड श्याम फादर। अब आप वीडियो को पॉज कीजिए, पॉज कीजिए और देखिए इसमें क्या गलत है। तो इसमें ये गलत है कि जो राम एंड श्याम फादर, यहाँ पे ये पता चल रहा है राम श्याम पिता, लेकिन हमें दिखाना है राम और श्याम के पिता, तो हम इसमें लगाएंगे राम एंड श्याम्स फादर। श्याम में हम एस लगाएंगे तो हमें पता चलेगा कि राम एंड श्याम के ये फादर हैं। तो इसमें ये मिस्टेक है। इसी तरह ऑप्शंस में आ सकते हैं तो आप इजीली इसको पहचान लेंगे।
और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे my trouser is tight at the waist. अब यहाँ पे जो ट्राउज़र्स है वो तो प्लूरल है और प्लूरल के साथ हमने लगा रखा है इज़, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा my trousers are tight at the waist. ठीक है, हमें याद रखना है कि प्लूरल और सिंगुलर हमें कहाँ पे कैसे यूज़ करना है।
नेक्स्ट है Ram and Shyam was busy. Ram और श्याम बिजी थे। अब आप पॉज कीजिए और ख़ुद से मिस्टेक निकालने की कोशिश कीजिए, तो आपको पता चल गया होगा इसमें मिस्टेक क्या है। इसमें है Ram and Shyam was busy. Was होता है हमारा सिंगुलर के लिए, क्योंकि हम यहाँ पे राम एंड श्याम यानी प्लूरल की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लगाएंगे वॉज की जगह वर। तो सेंटेंस होगा Ram and Shyam were busy. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, Sheila have written the letter. अब शीला लेटर लिख चुकी है। अब आप फिर से पॉज कीजिए और देखिए इसमें क्या गलती है। वेरी गुड, इसमें गलती ये है कि जो शीला है वो सिंगुलर है और सिंगुलर के साथ हैज़ लगता है, तो इसका होगा correct answer Sheila has written the letter. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, you has seen me. You has seen me, pause कीजिए, इसमें गलती क्या है, यू के साथ लगता है हैव, तो यहाँ पे हैज़ नहीं आएगा, तो इसका आंसर होगा correct answer you have seen me. अब मैं आपको चार सेंटेंसेस देती हूँ जिनका आप कन्वर्जन करके यानी incorrect को करेक्ट करके आप मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। तो पहला है the thief were arrested by police. Next है मोहन सिस्टर कुक्स फूड। उसके बाद what are the information. Next my shoes is tight at the bottom. ठीक है, अब आपको इसको सही करना है और कमेंट में मुझे बताना है। आप इनकी प्रैक्टिस करके देखें, आपके पास जो भी बुक और गाइड अवेलेबल है उससे प्रैक्टिस करें ताकि आप अच्छे से पहचान सकें कि करेक्ट हो तो incorrect में, यानी incorrect हो तो करेक्ट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो मुझे इससे रिलेटेड आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो और मैं नेक्स्ट कोशिश करती हूँ, आपके एंटोनियम सिनोनिम्स बहुत ज़्यादा हैं तो उनकी वीडियो बनाना थोड़ा इम्पॉसिबल सा है, तो मैं कोशिश करूँगी जो इम्पॉर्टेंट होंगे वो लाने की मैं कोशिश करूँगी। अदरवाइज़ जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए ताकि मुझे पता चले कि कौन सा टॉपिक ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जो सबको ही चाहिए, जिसके लिए ज़्यादा वोट्स आएंगे मैं उसके लिए वीडियो बना दूँगी। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.